हेलो जी, राम राम, कैसे हो आप सभी? आप सभी का स्वागत है anika antil family vlogs में। तो ये स्टार्टिंग हो चुकी है मेरे बेटे के बर्थडे की तैयारी। तो अब हम जा रहे हैं सोनीपत और बारिश इतनी आ रही थी बहुत ज़्यादा ही सच में। और उस दिन तो पूरा दिन बारिश नहीं रुकी, पूरी रात नहीं बारिश रुकी सच में। पता नहीं छोरे ने के खा रखा था कि बारिश है ना रुकने का नाम ही नहीं ले रही थी। लेकिन ये था कि हम भी सारे काम तो करने थे, तो इस वजह से गाड़ी में हम निकल चुके थे। बर्थडे के, बर्थडे की शॉपिंग तो करनी थी, तो इस वजह से तो कोई प्रॉब्लम नहीं हुई वैसे। तो हम गए। और ये, ये है सोनीपत का मॉल, पेंटालून्स और बिग बाज़ार भी है यहाँ पे। तो यहाँ से देखेंगे बच्चों के कपड़े अगर मिल जाते हैं अच्छे तो यहीं से शॉपिंग कर लेंगे हम। पे फिर अंदर ही तो जाएंगे अभी।
और, और ऊपर मेरे साथ और खेलना मना।
हाँ वहाँ पे ही जाएंगे अंदर, अभी गाड़ी खड़ी करके तब चलेंगे। पार्किंग में गाड़ी लगा देते हैं।
मना मेरा गेम कितने करा है वो आकरा ताकि मैं यहाँ पहला दिया रहा हूँ।
अपनी। हम्म, हम्म।
और और आया भाई कितनी बाल्टी में
लिफ्ट में जाओगे? लिफ्ट में बारी मिलेगी? हैं बारी है छोटी, डरेगी तो नहीं?
मैं तो
अच्छा
मैं भी चलूंगा।
तू भी खेलेगा?
और आगे मैं था, था देखा मैंने।
अच्छा तो वो खेलने के लिए है?
एक दो तीन।
मजा आ रहा है?
हम्म, और पार्टी।
किसमें ट्री?
कितना बड़ा?
ये नीचे वाले फ्लोर पे है ना, ये वाला। चलो अब
ऊपर आ गया था।
ये आ चुके हैं मॉल में और चलती तो है ही नहीं।
आउटिंग थोड़ी है, चल खराब थोड़ी। पता है तुझे?
<laughs> ना नीचे बिग बाजार में ही देख लेंगे। ये है बिग बाजार सोनीपत का, जो जहाँ पे हम आए हैं ना मॉल में, तो वहाँ का है ये बिग बाजार। तो बच्चों के कपड़े वगैरह देखेंगे यहाँ पे अलग-अलग कॉर्नर लगे हुए थे, मतलब जिसके भी जेंट्स के, लेडीज़ के और सभी तरह के कपड़े थे, सारी चीज़ें मिलती हैं ए टू जेड, चाहे कुछ भी ले लो आप। और बच्चों का अलग कॉर्नर था ये, तो हम छोटे की ड्रेस वगैरह देख रहे थे यहाँ पे, तो एक बार लगा के देखते हैं, साइज़ वाइज सही मिल जाता है यहाँ पे एकदम अच्छे से, मतलब कोई प्रॉब्लम नहीं होती बच्चों के कि ये कटवाओ वो मतलब लेंथ छोटी करवाओ और टाइट करवाओ, मतलब एकदम बढ़िया परफेक्ट कपड़े मिलते हैं एकदम से। तो ये छोटी के भी हम यहाँ पे देख रहे थे कपड़े, तो छोटी के तो मेरे को कुछ समझ से नहीं आ रहे थे, बस ऐसे ही थोड़ा सर्च करके फिर जाके कहीं एक पैंट मिली और छोटे की भी एक पैंट मिली। फिर हम आ चुके थे वापस बाहर अब वहाँ तक, क्योंकि फिर शर्ट वगैरह तो हमने पसंद नहीं आई, तो अब जाएंगे पेंटालूम में। तो पेंटालूम में देखेंगे जाके कि भाई मिला है या नहीं मिला है ठीक सी, तो जाते हैं। तो अब हम निकल चुके हैं पेंटालून, मतलब भी वहाँ पे भी नहीं मिले इनके कपड़े वगैरह, शर्ट वगैरह देखी थी तो वहाँ पे भी नहीं मिली। फिर हम आ गए हैं बाहर, तो बाहर है ना बारिश हो रही थी कति घनी बहुत ज़्यादा ही, और पूरा दिन हो गया आज तो बरसते हुए, पता नहीं क्या हो रहा है। तो बाहर आ गए थे, फिर अब जावे हैं अंदर, देखेंगे गाड़ी लेके अपना, अब देखेंगे चौदह सेक्टर में, पहले तो चौदह सेक्टर में देखेंगे, अगर वहाँ पे कोई किड्स वगैरह की शॉप मिल गई तो ठीक है, नहीं फिर मैंने जाना है पार्लर में, तो मैं तो जाऊँगी पार्लर में अपना काम करवा लूँगी। और ये फिर चले जावेंगे नुगे जुकर वो है कच्चे क्वार्टर, तो कच्चे क्वार्टर में तो देखेंगे फिर इनकी जो ड्रेस व्रेस लेनी है। अब बर्थडे के हिसाब से ड्रेस लेनी थी तो इस वजह से देखा नॉर्मल वो शर्ट वगैरह लेनी हो तो फिर तो अपना काम से चल जाए है, पर वही बात है बर्थडे है, बर्थडे पे थोड़ा लुक सा भी अलग होना चाहिए, तो जैसे इस करके फिर अलग सा ही लेंगे। और बच्चों के कपड़ों में तो इतनी समस्या आ जाए है बहुत ज़्यादा ही, पर क्या करें, अब लेना तो पड़ा ही है जो भी है। सर्च वगैरह करके देखा, फिर मैं तो चली गई थी पार्लर में इतना, और बारिश देखो अब हम आ चुके हैं गाड़ी अपना पार्किंग से लेके, तो दोनों बच्चे आगे बैठ गए हैं, दोनों जिद कर रहे थे कि पापा के पास बैठेंगे, पापा के पास बैठेंगे, लेकिन वही बात है, ये छोटी तो है ना अपने पापा का इतना लाड सा करन लगी है बहुत ज़्यादा ही। ये भी यो देखो मैं दिखा रही थी आपने, बारिश वगैरह बहुत ज़्यादा आ रही है। यो है के एफ सी भी है यहाँ पे, तो सही है, मतलब सारी चीज़ें मिल जाती हैं, पर वही बात है अब कच्चे क्वार्टर तभी वैसे शॉपिंग वगैरह करें ना वहाँ पे भी सही मिल जाए कपड़े तो। लेकिन ये ट्रेंडी के शोरूम में गए थे, फिर ट्रेंडी का शोरूम है सोनीपत में ही, तो वहाँ तो फिर इन लिए कपड़े वगैरह तो सही मिल गए वहाँ पे, पसंद आ गई इनकी जो भी ड्रेस वगैरह थी बच्चों की दोनों की। तो ये तो इतना कपड़े कुपड़े खरीद ले आए थे, और मैंने इतना अपना पार्लर का काम करा लिया था, क्योंकि मैंने जाना था पार्लर में, घने दिन हो गए थे थ्रेडिंग व्रेडिंग कराए भी, और काफ़ी बहुत और भी सब्जी वगैरह भी लेनी थी, तो काम तो नहीं रहे थे, तो जाते इस करके।
और बारिश इतनी आ रही है पर अच्छा भी लग रहा है बारिश के मौसम में। और अब मैं आ चुकी हूँ पार्लर में, तो अब मैं कराऊँगी थ्रेडिंग। थ्रेडिंग बहुत दिन हो गए कराए तो जाता है। फिर ये पार्लर वाली थी लड़की, तो मैं इसी पार्लर में आती हूँ, अच्छा है ये पार्लर। तो वैसे मैंने हेयर वो हेयर भी कलर कराने थे पर टाइम कम था, तो इस वजह से बस थ्रेडिंग थ्रेडिंग करवाई। वहाँ चल बेबे तो तू थ्रेडिंग थ्रेडिंग कर दे, फिर करवाऊँगी मैं। और ये देखो पीछे बैठी है ना, ये देख रही थी कि हाँ भाई मैं क्यों रिकॉर्डिंग कर रही हूँ। फिर मैंने इनको बताया कि भाई मे-, मेरा है ना व्लॉगिंग का चैनल है, तो मैं व्लॉग बनाती हूँ, डेली व्लॉगिंग करती हूँ, तो इस वजह से मेरे को रिकॉर्डिंग वगैरह करनी पड़ती है। फिर बोलते हैं कि चलो ठीक है फिर तो दीदी, फिर आप कर सकते हो अगर आपका काम है तो ये, तो इस वजह से। अब स्टार्टिंग की है ना, तो हर कोई मतलब अलाउ नहीं करता है ऐसे मतलब वीडियो बनवाना कि हाँ भाई। पर जब मैंने इनको बताया ना कि भाई मैं व्लॉगिंग करती हूँ और उस बेस पे मैं मतलब वीडियो बनाती हूँ, काम है मेरा, फिर ये मान गए थे दीदी। फिर कहते कि चलो ठीक है कोई नहीं, आप बनवा, बना लो वीडियो। तो वही सब अब मेरी बन रही है थ्रेडिंग। और थ्रेडिंग बनने के बाद है ना देखो फेस एकदम से ना क्लियर हो जाता है, चकाचक हो जाता है, एकदम से लुक ही चेंज हो जाता है थ्रेडिंग बनने के बाद। और अब मैं करवा रही हूँ जो अपर वैक्स है ना वो, क्योंकि लिप्स पे है ना थ्रेड वगैरह मरवा नहीं सकते, मतलब दर्द होता है मेरे को तो बहुत ज़्यादा ही अगर मैं अपर लिप्स पे थ्रेड वगैरह करवाती हूँ तो। फिर मैं ये वैक्स से ही करवा लेती हूँ जो अपर वैक्सिंग है ये। तो एक बार करवाने लग जाओ ना फिर उसके बाद तो करवानी ही पड़ती है, तो इस वजह से तो जाता है। मैं कहा चलो अब काम करवाना है तो पूरा ही करवा लूँ। और फेशियल वगैरह मैंने कुछ नहीं कराया क्योंकि टाइम नहीं लगा, ठंड इतनी हो जाए है बहुत ज़्यादा ही, ठंड की वजह से फिर कुछ भी काम मन नहीं करता काम करने का कि हाँ ये भी कराओ वो भी कराओ जाता इस मारे। तो उस दिन तो है ना जल्दी जल्दी में फटाफट गए ना, तो मैंने हेयर वॉश किया ना कुछ। फिर मेरे को ये था कि भाई मैंने है ना हेयर कलर करवाना है, मैं कहा वहीं पे करवा लूँगी। मैं कहा चलो क्यों हेयर वॉश करूँ, वहाँ पे करवाना तो है ही। पर बारिश इतनी ज़्यादा आ गई तो उस वजह से मेरा सारा काम रह गया, तो मैं कुछ भी नहीं करा पाई उस दिन तो। तो बस क्या करें अब बच्चों के साथ, अब अकेले हो जाए हैं ना तो इस वजह से फिर दिखते हो जाए हैं। और आप लोगों को दिखाऊंगी कि हाँ भाई कौन आया है हमारे घर, कौन कौन आया है। अगले नेक्स्ट जो व्लॉगिंग आएंगे ना बर्थडे के, तो उसमें आप सबको पता लग जाएगा कि कौन कौन हमारे घर आया है मेरे बेटे, बेटे के जन्मदिन पे। तो आप लोगों को भी पूरा मज़े आने वाला है। तो जिसने ना कर रखा हो ना सब्सक्राइब चैनल, ठीक है, सब सब्सक्राइब कर लियो, ठीक है। और चैनल ने सब्सक्राइब ज़रूर करके जाया करो और लाइक किया करो वीडियो ने, और पूरा सपोर्ट करो, ठीक है, चैनल ने। आप सबके सहयोग से अच्छा ही चलेगा और पूरा इंजॉय करने वाले हो जो नेक्स्ट वीडियो आने वाली है तो उनमें। तो अब मेरी अपर लिप्स हो चुकी है और है ना इतना दर्द होने लग जाता है, बस पूछो मत, बहुत ज़्यादा ही जब थ्रेडिंग वगैरह करवाते हैं। पर यह है कि हाँ भाई करवानी तो पड़े हैं, बताओ क्या करें और बार बार है ना इनके फ़ोन आ रहे थे तो इस वजह से। ये देखो मैं आपको बता रही थी हैप्पी हावर्स है ये, मतलब सही है, एकदम बढ़िया है। एलिगेंस ब्यूटी सैलून, तो यहीं पे आती हूँ मैं। ये चौदह सेक्टर में है और एक है कच्चे क्वार्टरा में वो ब्यूटी पार्लर, तो इस वजह से तो मैं हेयर कलर करवाने का सोची थी, वो तो फिर मैंने करवाया नहीं क्योंकि वो ज़्यादा पैसे मांग रहे थे, पंद्रह सौ रुपये जो जो कलर होता है ना, नेचुरल कलर होता है उस चीज़ का, पर वो कलर जाता नहीं है इस वजह से फिर मैं उनको हज़ार रुपये दे रही थी, मैं कहा हज़ार रुपये में कर दो। और यहाँ पे ना ये बच्चा है बेचारा है ना, बारिश में है ना ये पैसे मांगता घूम रहा था। और मैंने ना यहाँ पे अपना खाने पीने का जैन जैन है, जैन चाट भंडार, तो उसी से ना मैंने ये पैकिंग करवाई थी थोड़े बहुत खाने वाने की, तो फिर मैंने इसको बेचारे को दिए थोड़े बहुत पैसे जितने भी थे। अब मैं आ चुकी हूँ सब्ज़ी ख़रीदने और वो अपना वहाँ पे बच्चों की शॉपिंग करने गए हुए हैं, तो सब्ज़ी वगैरह लेनी थी, मैंने ली थी यहाँ पे मटर पनीर बनाऊँगी, मिक्स वेज, तो उन सब के लिए सारी फ्रूट वगैरह जो भी था तो मैंने यहाँ तक ख़रीदा। तो वैसे बारिश तो आ ही रही थी, फिर इन काफ़ी टाइम लगा दिया और मैं खड़े खड़े यहाँ पे वेट करते करते बहुत दुखी हो गई थी, मैं कहा आए नहीं आए नहीं बताइए। तो सब्ज़ी यहाँ पे ना सारी मिल जाती है, ब्रोकली भी, और मैंने उस दिन टमाटर और ये सब्ज़ी मेरी बन चुकी है यहाँ पे, ये देखो आप लोग। और फ्रूट वगैरह जूस भी और फ्रूट भी सही मिल जाए मतलब इस शॉप पे। मैं कई बार जो कर लेनी हो ना सब्ज़ी वगैरह तो मैं इसी शॉप पे ले लिया करूँ। फिर इन तब मैंने बता दिया था कि मैं यहीं पे हूँ और मेरा है ना फ़ोन भी ऑफ हो गया था यहाँ पे, क्योंकि मेरे फ़ोन की बैटरी बहुत कम चला है। तो जैते ही कुछ फिर बारिश आ रही थी अपना, फिर इस छप्पर के नीचे ही खड़ी रही काफ़ी टाइम तो ही इतना टाइम लग गया वहाँ पे, क्योंकि ये बच्चों की ड्रेस वगैरह सारी सिलेक्ट कर रहे थे जो सी भी लेनी थी, और बार बार व्हाट्सअप कर रहे थे, फ़ोन कर रहे थे कि हाँ देख ले कौन सी लेनी है कौन सी लेनी है। अब मैं इनके साथ चली जाती ना, फिर मेरा यो पंगा हो जाता कि मेरी थ्रेडिंग व्रेडिंग रह जाती, क्योंकि फिर टाइम वहाँ पे ज़्यादा लग जाता। और फिर घर वालों को भी आना था, वे भी आके खड़े होए गए थे और मैं यहाँ पे बिल्कुल बोर हो चुकी हूँ, इन वेट करते करते बहुत ज़्यादा थक गई हूँ। <laughs> मैं पता नहीं कब आओगे कब आओगे, इतनी बार फ़ोन कर दिया मैंने, मैं कहा आज ना केक आती है तुम, और मेरा ऊपर तो मेरा फ़ोन बंद हो गया था। फिर मैंने ये सब्जी वाले का फ़ोन लेकर फिर उनके पास फ़ोन करा, मैं कहा चलो अब तो आए जाओ, बहुत देर हो गई है। तो ये था हमारा जो था कि भाई बर्थडे की शॉपिंग वगैरह और यही सब। आगे मैं आपने दिखाऊंगी कि कैसे सेलिब्रेट किया बर्थडे हमने मेरे बेटे का और कौन-कौन आया हमारे घर, ठीक है। वो सारी चीज़ें आपको है ना नेक्स्ट व्लॉग में देखने को मिलेगी, तो आप सब भी इंतज़ार करना, अच्छे से धमाकेदार व्लॉग आने वाले हैं, ठीक है। और एक से तो मैं अभी मिलवाए दूंगी कि हाँ कौन आया है। तो अभी हम आ चुके हैं गाड़ी में, ये आ गए थे। तो मैं अनिका तो बोली, मुखा बेटा क्या बात है, कितनी शॉपिंग करके आई है मेरी बेटी, कितने कपड़े लेके आई है, बता दे मैंने भी कितने लेकर आई है। <laughs> ये बोली थी मम्मी आप कहाँ रह गए थे, हम तो चाचू के साथ गए थे, पापा के साथ गए थे, बहुत सारे कपड़े लेके आए, छोटे के भी लेके आए, हैप्पी टू you भी लेके आना है। तो ऐसे ही तो केक हमने ऑर्डर कर दिया था पहले ही, और मिठाई विठाई लेनी थी जो भी, तो वो हमने ख़रीद ली है सारी मिठाई विठाई लेनी थी और केक वगैरह ऑर्डर कर दिया था। तो केक भी हमने, तो वो सारा सामान लेके, कुछ फिर घर का राशन का सामान भी लेना था, वो सारी चीज़ें लेकर फिर हम गए घर, घर पे आए। फिर आते ही बर्थडे की तैयारी करने लगे थे, घर से भी आ चुके थे मेरे तो सारे ही मेरे भाई भतीजे जो भी हैं। और ये देखिए यहाँ पे एंट्री हो चुकी है, ये है मेरी फ्रेंड एक जो आई है, अभी आई है ये, तो इनको हमने पिकअप किया है यहाँ से, तो बैठा लिया था। ये भी हमारी वेट में खड़े थे, काफ़ी देर हो गए थे इन्हें भी खड़े खड़े, तो जाते ही <laughs> तो वही बात है, मैं चलो कोई बात नहीं, वेट कर लो और क्या है, काम में इतने हो जाए बताओ क्या करो, दस दस मिनट मिनट करके तब खड़ा करके रखा। मैं चल आ रहे हैं हम, आ रहे हैं तो हम।